गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने कई अहम मुद्दों पर जानकारी दी है। उन्होंने कोरोना पर भी जानकारी दी और साथ ही साथ सी एम शिवराज के खिलौने एकत्रित करने वाले विषय पर भी बोले और कांग्रेस नेताओं के दौरे को लेकर भी उन्होंने जिक्र किया। क्या कुछ कहा नरोत्तम मिश्रा ने, आइए आपको दिखाते हैं।
भगाओ पूरे प्रदेश का।
कांग्रेस के जैसे अभी तक के अभियानों का हश्र हुआ है, वही इस अभियान का हश्र होगा। हमारे जनजाति भाई लोग जानते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी, हमारे केंद्रीय गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी, माननीय प्रधानमंत्री जी, सब लोग आके उनके उत्थान के लिए काम किए हैं और इनने पंद्रह महीने में एक काम किया हो तो बताएं। ये घड़ियालू आंसू है, क्रोकोडाइल टीयर है।
सर, कल के नेता है ग्वालियर चंबल के, जैसे पवैया जी हैं, प्रभात झा जी हैं, इनको क्या साइडलाइन कर दिया गया?
ये सब मेरे ख्याल से कपोल कल्पित बातें हैं, कहीं इस तरह की बात नहीं है समाचारों के अलावा। और जल और कुल को मिलने में कोई देर नहीं लगती है। हम पूरी तरह से मुट्ठी की तरह कसे हुए भारतीय जनता पार्टी में नड्डा जी के नेतृत्व में, बी डी शर्मा के नेतृत्व में आगे बढ़ रहे हैं।
भाई साहब, दिग्विजय सिंह जी ने
स्वाभाविक रूप से इस तरह के ट्वीट वो करते हैं, मैं पहले भी कह चुका हूं। उनका मूल विषय ही यही है, समाज कैसे टूटे, देश कैसे टूटे, देश कैसे अपमानित हो, समाज कैसे अपमानित हो, मूल भाव ही है। इसलिए तो आज तोड़ने के लिए जा रहे हैं। अब कश्मीर में निर्दोष हिंदुओं की हत्या में जो व्यक्ति दोषी ठहराया गया हो, आतंकी मानसिकता वाला हो, पाकिस्तान के हुक्मरान उनके ऊपर छाती क्यों पीट रहे? अब यहीं से बाकी के सोच उत्पन्न होते हैं कि वो कौन लोग हैं जो भारत के अंदर रह के अलगाववाद के हिमायती हैं। ये शोध का विषय होना चाहिए और देश की जनता का भी सोच का विषय होना चाहिए। पर ध्यान देखिए, एक ऐसा विचार, एक ऐसा सोच जो माननीय मुख्यमंत्री जी का सदैव से रहा है। कुछ बच्चों के पास ढेर सारे खिलौने हैं और कुछ बच्चों के लिए सपने खिलौने हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री जी एक संवेदनशीलता का उदाहरण पहली बार नहीं दिया है। बेटी बचाओ अभियान चलाया उन्होंने और आपने देखा होगा उससे एक जो जनजागरण हुआ तो जो लिंगानुपात गड़बड़ा गया था। आज ही खरगोन में बताया कि दस सौ इकतीस बेट, मंदसौर में बताया कि दस सौ इक्कीस बेटियां हो गई हजार पे। ये परिणाम आते हैं सामने, जिसकी कल्पना ये विपक्षी क्या करेंगे। उन्होंने मां नर्मदा बचाओ अभियान चलाया था।
मध्य प्रदेश के अंदर स्वयं वृक्ष रोज एक लगाते हैं और लगातार एक भी दिन की नागा नहीं हुई। हिंदुस्तान में जहां रहते हैं वहां वृक्ष लगाते हैं। तो ये संकल्प का प्रकार है जो कांग्रेस को समझ में नहीं आएगा। पिछले चौबीस घंटे में मध्य प्रदेश के अंदर तैंतीस नए मामले कोरोना के संपूर्ण प्रदेश में आए हैं, जबकि अट्ठारह लोग ठीक होकर के अपने अपने घरों की ओर, गंतव्य की ओर गए हैं। एक्टिव केस मध्य प्रदेश में दो सौ नवासी टू एट नाइन वर्तमान में प्रचलन में है, जबकि सैंपल जो कल लिए गए वो पाँच हज़ार पाँच सौ नौ सैंपल लिए गए हैं। वर्तमान में जो मध्य प्रदेश की संक्रमण दर है वो जीरो पॉइंट सिक्स जीरो है, जबकि रिकवरी की दर अंठानवे पॉइंट सात स्थिर बनी हुई है। मध्य प्रदेश के अंदर कोई भी चौबीस घंटे में पुलिसकर्मी संक्रमित नहीं हुआ है। एक प्रकरण पुलिस का वर्तमान में एक्टिव कुल बचा है। जो वैक्सीनेशन कल हुई है संपूर्ण प्रदेश के अंदर वो पचपन हजार तीन सौ एक लोगों को वैक्सीन लगी है। अभी तक संपूर्ण मध्य प्रदेश में जो वैक्सीन लगी है वो ग्यारह करोड़ पचासी लाख छिहत्तर हजार तीन सौ चालीस लोगों को वैक्सीन लगी है। जी दरअसल मुसलमानों के भस्मासुर हैं ये ओवैसी। पहले खाई डाल दी, अब नारी अस्मिता पर ही सवाल उठा दिया। इसमें अपना सम्मान समझते हैं नारी के अपमान में। वो वंदे मातरम बोलने में सबसे पहले यही उठे थे और अब महिलाओं के ऊपर उन्होंने ये टिप्पणी की है। मैं तो उनसे पूछना चाहता हूं कि अगर मुगलों से कोई संबंध नहीं था यहाँ के लोगों का, मुसलमानों का, तो मुगलों की स्मारकों पर क्यों आप बड़े जोर से हल्ला मचाने लगते हो, कहनो क्यों कहने लगते हो कि उनने बनाई उनने बनाई। ये दरअसल ऐसा करके ओवैसी जी ने मातृशक्ति का अपमान किया है। जब भी महिलाओं के अधिकार की बात आएगी आपने कभी ओवैसी जी को बोलते नहीं देखा होगा, कभी महिलाओं के सम्मान पर बोलते नहीं देखा होगा। ये इनकी मानसिकता है। लेकिन महिलाओं के अपमान की, मातृशक्ति के अपमान की, मातृभूमि के अपमान का कोई अवसर ये ओवैसी नहीं छोड़ते।
सर क्या?